झारखंड में कब से कपकपाएगी सर्दी, महापर्व छठ में कैसी रहेगी ठंड? झारखंड में अगले तीन से चार दिनों के दौरान रात के तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं। इस दौरान मौसम शुष्क रहेगा। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के मुताबिक तेरह नवंबर तक मौसम शुष्क रहने का अनुमान है। आकाश साफ रहेगा। ग्यारह नवंबर तक आसमान साफ रहेगा, जबकि बारह व तेरह नवंबर को आकाश में आंशिक रूप से बादल छाए रहेंगे। पिछले चार दिनों में तापमान में पाँच डिग्री गिरावट आई है। पहाड़ों पर होने वाली बर्फबारी का असर झारखंड में भी दिखने लगा है। छह नवंबर को राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान तेरह पॉइंट दो डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। तीन नवंबर को राजधानी रांची का न्यूनतम तापमान अठारह पॉइंट तीन डिग्री सेल्सियस था। अधिकतम तापमान में धीरे धीरे गिरने लगा है। मौसम केंद्र के अनुसार झारखंड में अगले तीन से चार दिनों के दौरान रात के तापमान में कोई बदलाव की संभावना नहीं है। इस दौरान मौसम शुष्क रहेगा। बारह नवंबर तक आकाश साफ रहेगा। इस दौरान अधिकतम तापमान सत्ताईस डिग्री और न्यूनतम तापमान तेरह से पंद्रह डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। झारखंड में मैट्रिक व इंटर परीक्षा के रजिस्ट्रेशन में फर्जीवाड़ा का मामला आया सामने, ऑनलाइन जांच में हुआ खुलासा। झारखंड में मैट्रिक और इंटर की परीक्षा के रजिस्ट्रेशन में बड़े पैमाने पर फर्जीवाड़ा सामने आया। सिर्फ पूर्वी सिंहभूम में 25 ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने एक स्कूल या कॉलेज में ही नहीं बल्कि दो दो स्कूल या कॉलेजों में एडमिशन कराया है। इतना ही नहीं, उन्होंने दोनों जगहों से मैट्रिक व इंटर में रजिस्ट्रेशन भी करवा लिया है। वहीं अब इस प्रकार के उम्मीदवारों को दो दो जगहों से रजिस्ट्रेशन अचानक सामने आने से झारखंड एकेडमिक काउंसिल भी सकते हैं। जैक यह तय नहीं कर पा रहा है कि आखिर उक्त स्टूडेंट को किस स्कूल या कॉलेज का माना जाएगा। मैट्रिक में इस प्रकार के स्टूडेंट की संख्या राज्य में कुल इकसठ है, जिसमें सिर्फ पूर्वी सिंहभूम जिले के पंद्रह उम्मीदवार। यही नहीं, इंटर में कुल दस उम्मीदवार इस प्रकार के हैं जिन्होंने दो दो जगहों से रजिस्ट्रेशन कराया है। इस फर्जीवाड़े के खुलासे के बाद इस प्रकार के उम्मीदवारों का रजिस्ट्रेशन रद्द होगा। अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल का दर्जा, राज्य में इकतीस नए पर्यटन स्थल घोषित। रांची के ट्राइबल म्यूजियम को राष्ट्रीय व भगवान बिरसा की जन्मस्थली उलिहातू। झारखंड सरकार के पर्यटन, कला, संस्कृति, खेलकूद व युवा कार्य विभाग ने राज्य के इकतीस नए पर्यटन स्थलों की घोषणा की है। इसमें भगवान बिरसा की जन्मस्थली खूंटी जिले के उलिहातू को अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन स्थल के रूप में घोषित किया है। इसके अलावा राज्य के नए पर्यटन स्थल की सूची में नौ राष्ट्रीय और इक्कीस राज्य के पर्यटन स्थल हैं। मंत्रालय ने नए पर्यटन स्थलों को चार कैटेगरी में बांटा है। चौथी कैटेगरी स्थानीय टूरिज्म स्टॉप की है। झारखंड के पर्यटन विभाग के संयुक्त सचिव राजीव रंजन राय ने 27 अक्टूबर को इस आशय की अधिसूचना जारी की, जो जिलों को 6 नवंबर को मिली। सरकार के इस कदम से न केवल पर्यटन को बढ़ावा मिलेगा, जबकि रोजगार को भी सृजन होगा। माओवादियों की आखिरी लड़ाई, 25 लाख का इनामी नक्सली मोछू सहित चार नक्सली आज कर सकते हैं आत्मसमर्पण। सरंडा पोड़ाहाटा के जंगल में माओवादियों की आखिरी लड़ाई को संभाल रहे 25 लाख के इनामी मोछू उर्फ मेहनत उर्फ विभीषण समेत चार नक्सली सोमवार को झारखंड पुलिस मुख्यालय रांची में सरेंडर कर सकते हैं। सूत्रों के मुताबिक माओवादियों के बड़े नेता जीवन कंडुलान के बाद पोड़ाहाट के आतंक रहा 10 लाख का इनामी नक्सली महाराज परमानिक व वैलून और अब मोछू ने भी सरेंडर कर दिया है, लेकिन पुलिस अब उनके सरेंडर की घोषणा करने वाली। वैसे पुलिस ने इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की है। मोछू मूलतः धनबाद के घोड़ाबांधा गांव का रहने वाला है। भाकपा माओवादी संगठन में रीजनल कमेटी का सदस्य है। इससे पहले सरांडा पोड़ाहाट में माओवादी संगठन का रीढ़ रहे माओवादी जीवन कुंडाल ने 28 फरवरी 2021 और महाराज परमानिक ने 21 अगस्त 2021 को सरेंडर किया था। चार दिवसीय महापर्व छठ शुरू। मुंगेर से शुरू हुआ था लोक आस्था का महापर्व छठ। मंदिर में आज भी मौजूद है सीताराम के पदचिन्ह। नहा खाए के साथ सोमवार से लोक आस्था का चार दिवसीय महापर्व छठ शुरू हो रहा है। इस खास मौके पर भास्कर आपके लिए लेकर आया है मां गंगा की गोद में बसे सीता चरण मंदिर की वो दुर्लभ तस्वीर, जहां आज भी भगवान श्री राम और माता जानकी के चरण चिन्ह मौजूद है। मान्यता के मुताबिक वनवास और रावण का वध कर जब श्री राम अयोध्या लौटे तो कुलगुरु वशिष्ठ ने उन्हें मुंगेर में ऋषि मुग्दल के पास ब्रह्महत्या मुक्ति यज्ञ के लिए भेजा था। मुग्दल ऋषि ने वर्तमान कष्टहरणी गंगा घाट पर श्री राम से ब्रह्महत्या मुक्ति यज्ञ करवाया। चूंकि महिलाएं इस यज्ञ में भाग नहीं ले सकती थी, इसलिए माता सीता को अपने आश्रम में रहने को कहा।
स्थापना दिवस पर नागरिक सेवा मिशन की बड़ी सौगात। झारखंड सरकार राज्य की स्थापना दिवस पर लोगों को बड़ी सौगात देने जा रही है। सरकार इस दिन नागरिक सेवा मिशन अभियान शुरू करेगी। यह पंद्रह नवंबर से सरकार के गठन के दिन उनतीस दिसंबर तक चलेगा। इसके तहत ग्यारह क्षेत्र की छियालीस सेवाओं व योजनाओं में आम आदमी से जुड़े आवेदनों को निपटाया जाएगा। यानी इन योजनाओं से जुड़ी आवेदनों की प्रतीक्षा सूची समाप्त की जाएगी। खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन स्थापना दिवस पर इसका आगाज करेंगे। जानकारी के अनुसार मुख्यमंत्री ने आवेदनों की प्रतीक्षा सूची समाप्त कर योग्य आवेदकों को लाभ पहुंचाने का लक्ष्य विभागों को दिया है। वहीं मुख्य सचिव ने इसकी निगरानी के लिए वेब पोर्टल बनाने का निर्देश दिया है। मुख्य सचिव हर हफ्ते इसकी समीक्षा करेंगी। न्यूजीलैंड में इच्छा मृत्यु कानून लागू, उन्हीं को मरने की इजाजत जिन्हें लाइलाज बीमारी। अमेरिका समेत दस देशों के बाद एक और देश सूची में जुड़ी। न्यूजीलैंड में इच्छा मृत्यु का कानून लागू हो गया है। इसके तहत सिर्फ उन्हीं लोगों को मर्जी से मरने की अनुमति मिलेगी जो लाइलाज बीमारी से ग्रसित है, यानी ऐसी बीमारी जो अगले छह महीने में जिंदगी खत्म कर देती है। इससे पहले America, Switzerland, Netherlands, Spain, Belgium, Canada, Colombia, Australia और फ्रांस में इच्छा मृत्यु को कानूनी दर्जा दिया गया था। इन सभी देशों में मौत में सहयोग से जुड़े अलग अलग नियम और शर्तें लागू हैं। न्यूजीलैंड में इस प्रक्रिया के लिए कम से कम दो डॉक्टरों की सहमति अनिवार्य है। इस कानून को लागू करने के लिए न्यूजीलैंड में लंबे समय से बहस चल रही थी। इसके बाद जनमत संग्रह कराया गया, जिसमें पैंसठ फीसदी से अधिक लोगों ने इसके पक्ष में वोट दिया। कानून लागू होने पर प्रोस्टेट कैंसर से पीड़ित इकसठ वर्षीय ने कहा कि अब इन्हें चिंता नहीं है कि उनकी मौत कैसी होगी, क्योंकि इच्छा मृत्यु के चलते दर्द नहीं होगा। पंचायत चुनाव की सुगबुगाहट के साथ झारखंड में उठा पेसा कानून उन्नीस सौ छियानवे का मुद्दा। अब झारखंड में फिर चुनाव की प्रक्रिया अंतिम चरण में है और तब बुद्धिमानी यह है कि चुनाव लड़कर जीतकर पेसा कानून उन्नीस सौ छियानवे के अधिकारों के लिए ईमानदार प्रयास करना। झारखंड में पंचायत चुनाव बत्तीस वर्ष बाद 2010 के अंत में हुए थे। पेसा कानून उन्नीस सौ छियानवे अनुसूचित क्षेत्रों में आदिवासियों को प्रदत्त अहम अधिकार और शक्ति है, मगर कुछ आदिवासी संगठन इसका विरोध कर नाच न जाने आंगन टेढ़ वाले कहावत चरितार्थ कर रहे हैं। यह कानून वर्तमान में दस प्रदेशों में लागू है, मगर सही नियमावली की अनुपस्थिति में यह कमजोर है। इसके लिए राज्य सरकारें दोषी है। झारखंड में दो बार पंचायत चुनाव हो चुके हैं। चुने हुए पर जनप्रतिनिधियों को अधिकारों के लिए आंदोलन करना चाहिए था, हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जाना चाहिए था। इन्होंने ऐसा कुछ भी नहीं किया। अब झारखंड में फिर चुनाव की प्रक्रिया अंतिम चरण में है। तब बुद्धिमानी यह है कि चुनाव लड़कर जीतकर पेशा कानून उन्नीस सौ छियानवे के अधिकारों के लिए ईमानदार प्रयास करना। झारखंड में पंचायत चुनाव सुप्रीम कोर्ट के 12 जनवरी 2010 के फैसले के उपरांत बत्तीस वर्ष बाद 2010 के अंत में हुए थे। पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के लिए आज अहम दिन, सरकार ले सकती है बड़ा फैसला। झारखंड के पैंसठ हजार पारा शिक्षकों के लिए आज अहम दिन है। सरकार उनकी अस्थायी नौकरी के मसले पर बड़ा फैसला ले सकती है। पारा शिक्षकों की प्रस्तावित नियमावली पर उच्च स्तरीय कमेटी की बैठक पर सबकी नजरें टिकी हैं। पारा शिक्षकों के अस्थायीकरण तथा वेतनमान को लेकर प्रस्तावित सेवा शर्त नियमावली का ड्राफ्ट सोमवार को उच्च स्तरीय कमेटी के समक्ष रखा जाएगा। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की अध्यक्षता वाली इस कमेटी की बैठक में प्रस्तावित नियमावली के प्रावधानों पर चर्चा होगी तथा राज्य में उसे लागू करने पर विचार किया जाएगा। इस बैठक में विकास आयुक्त, वित्त सचिव, कार्मिक सचिव, शिक्षा सचिव आदि शामिल होंगे। इसी सप्ताह नियमावली के ड्राफ्ट को पारा शिक्षकों के प्रतिनिधि के समक्ष रखा जाएगा। बता दें कि एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा ने 14 नवंबर तक अस्थायीकरण व वेतनमान की घोषणा नहीं होने पर राज्य स्थापना दिवस समारोह का विरोध करने का निर्णय लिया है। झारखंड में संपन्न लोग राशन कार्ड कर दे सरेंडर, वरना होगी एक कठोर कार्रवाई। मात्र पाँच कार्डधारियों से तीन पॉइंट पाँच लाख की वसूली। रांची जिले में अब घर घर जाकर राशन कार्डधारियों का सत्यापन किया जाएगा। संपन्न परिवार के घरों की संपत्तियों की वीडियो रिकॉर्डिंग भी की जाएगी। साक्ष्य जमा होने के बाद ऐसे लोगों जो कार्ड के लिए अयोग्य हैं और कार्ड का लाभ ले रहे हैं, उनके खिलाफ प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। जिला प्रशासन ने इसे कार्य के लिए विशेष टीम का भी गठन किया है। यह टीम कभी भी जाकर घर पर छापा मार सकती है। पिछले एक साल से जिला प्रशासन संपन्न लोगों से राशन कार्ड सरेंडर करने को कह रहा है। अब तक तीन हजार लोगों ने ही राशन कार्ड सरेंडर किए हैं। इसके बाद प्रशासन ने संपन्न लोगों को राशन कार्ड सरेंडर करने के लिए दोबारा मोहलत दी और सितंबर में सूची निकालकर 31 अक्टूबर तक का समय दिया था। इस अवधि में सिर्फ पाँच लोगों ने ही कार्ड सरेंडर किया। जिला प्रशासन ने सर्वे के अनुसार पच्चीस हजार ऐसे लोग हैं जो अयोग्यता नहीं रखने के लिए बाद भी राशन कार्ड बनाए हुए हैं।
पंजाब जेल से छूटा अंतर्राज्यीय तस्कर, चतरा में आधा किलो अफीम के साथ गिरफ्तार। चतरा में अंतर्राज्यीय ड्रग माफिया गैंग के विरुद्ध पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। पुलिस को मिली गुप्त सूचना के आधार पर हंटरगंज थाना क्षेत्र के काशी केवाल गांव से अफीम के साथ राजेश कुमार नाम के तस्कर को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार तस्कर के पास से तकरीबन आधा किलो अफीम जब्त किया गया। थाना प्रभारी सचिन दास के नेतृत्व में गठित टीम ने कार्रवाई की है। एसडीपीओ अविनाश कुमार ने बताया कि हंटरगंज और गिद्धौर थाना पुलिस की संयुक्त टीम अफीम तस्करी से जुड़े एक मामले को लेकर छापेमारी अभियान चला रही थी। अभियान के दौरान ही पुलिस को गुप्त सूचना मिली कि राजेश कुमार नामक अंतर्राज्यीय गिरोह के तस्कर ने तस्करी के लिए अफीम का भंडारण कर रखा है। सूचना पर त्वरित कार्रवाई करते हुए हंटरगंज अंचल अधिकारी मिथिलेश कुमार और थाना प्रभारी सचिन दास के संयुक्त नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। इसके बाद टीम ने छापेमारी अभियान चलाकर काशी केवाल गांव से तस्कर को अफीम के साथ गिरफ्तार किया है।